जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर 2020 के पहले सप्ताह के बारे में। जानेंगे 1 सितंबर से लेकर 7 सितंबर तक का समय आपके लिए कैसा रहेगा, किस प्रकार से समय को प्लान करोगे ताकि आप गलतियों से बच पाओ और अपने समय को बेहतर बना पाओ। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें 1 और 2 सितंबर की। इस समय चंद्रमा आपके नवम भाव में प्रवेश करेंगे। इस समय आपका भाग्य साथ देगा, पिता के साथ संबंध अच्छे होंगे, कुछ लंबी दूरी की यात्राओं के योग बनेंगे, कुछ धार्मिक यात्राओं के योग भी बनेंगे और आपकी जो हायर एजुकेशन है उस पर फोकस कर पाएंगे। इस समय आपको भाग्य का अच्छा सपोर्ट प्राप्त होगा। ऐसा कोई काम है जिसमें आपको भाग्य के सपोर्ट की जरूरत है तो उस काम को आप इस समय पर पूरा कर सकेंगे। इसके साथ ही पिता का सहयोग रहने से आपका हर काम इजी हो जाएगा। आप कहीं धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं। इसके अलावा आपकी शॉर्ट ट्रेवल भी होगी। भाई बहनों के साथ रिलेशन अच्छा होगा। और अगर आप कम्युनिकेशन के फील्ड से कहीं न कहीं जुड़े हुए हैं, अगर आप एक राइटर हैं, अगर आप एक बुक पब्लिशर हैं, तो आपके लिए ये समय काफी अच्छा रहेगा। लेकिन आपको थोड़ा सा ट्रेवल इधर उधर करना पड़ सकता है, जो आपके लिए काफी अच्छा भी होगा, आपको लाभ भी मिलेगा। बात करें 3, 4 और 5 सितंबर की। इस समय चंद्रमा आपके दशम भाव में प्रवेश करेंगे। ये समय आपके लिए विशेष रहेगा। जो जातक अभी तक नौकरी के लिए प्रयास कर रहे थे या कहीं न कहीं काम ढूंढ रहे थे या फिर प्राइवेट जॉब आप ढूंढ रहे थे तो आपको जॉब मिल जाएगी। और जो जातक पहले से ही कहीं न कहीं जॉब कर रहे थे उनके लिए प्रमोशन का चांस हो सकता है। अगर आपके बॉस के साथ आपके संबंध खराब चल रहे थे तो अब आपके बॉस के साथ आपके संबंध अच्छे होंगे और उनके साथ आपका व्यवहार काफी अच्छा रहेगा। जो जातक अभी तैयारी कर रहे हैं और लंबे समय तक उनको सफलता नहीं मिली है तो वो अपनी जॉब को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित रह सकते हैं। इस समय आपको चिंता करने की ज्यादा जरूरत नहीं है। 3 दिन आपके लिए विशेष रहेंगे। इसके अलावा चंद्रमा यहाँ से आपके चौथे भाव को देखेंगे और अगर आपका प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ कोई काम है उसमें जो भी बाधा आ रही थी तो वो भी दूर होगी। माताजी के साथ आपके रिलेशन अच्छे बनेंगे, साथ ही आपका समय भी काफी अच्छा रहेगा और माताजी के साथ आपका व्यवहार भी काफी अच्छा रहेगा। आपका घर से अटैचमेंट बढ़ेगा, आपके घर का वातावरण भी काफी अच्छा रहेगा और आप कुछ समय अपने घर पर बिताना चाहेंगे। अगर आप कहीं दूर जॉब करते हैं तो घर से आपका लगाव निश्चित रूप से बढ़ेगा और आप घर जाने की कोशिश करेंगे। तो ये समय आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। तो ये 3 दिन आपके लिए काफी शानदार रहेंगे। बात करें 6 और 7 सितंबर की। इस समय चंद्रमा आपके 11वें भाव में प्रवेश करेंगे। ये समय आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। धन संबंधित जो भी काम है वो बहुत ही जल्दी से बनेंगे। नए दोस्त भी आपके बनेंगे जो आपका फाइनेंशियल सपोर्ट करेंगे। कुछ ऐसे लोग आपके साथ जुड़े होंगे जो पहले से ही आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार रहेंगे। इस समय आप अपने बड़े भाई का सहयोग अच्छे से ले पाएंगे और आपका जो समय ये 2 दिन का है उसमें जो भी काम आप करेंगे तो आपका फोकस कहीं न कहीं धन लाभ पर रहेगा या फिर अपनी इच्छाओं को पूरा करने पर रहेगा। इस समय आप जो भी काम करेंगे उससे ज्यादा से ज्यादा धन लाभ प्राप्त करने की कोशिश करेंगे।
उससे अपनी इच्छाओं की पूर्ति करने की कोशिश करेंगे। तो अपने नेटवर्क सर्कल से आप लाभ उठाने की कोशिश करेंगे और आपको लाभ भी जरूर मिलेगा। इसके अलावा आप अपने ऑडियंस में वृद्धि कर सकते हैं। आप अपने नेटवर्क सर्कल को और भी ज्यादा बढ़ा सकेंगे और आपका दोस्तों के साथ व्यवहार भी काफी अच्छा रहेगा। इसके अलावा चंद्रमा यहाँ से आपके पंचम भाव को देखेंगे। इस समय आपको अपनी संतान का सहयोग मिलेगा। संतान के सहयोग से आप अपना कोई भी काम पूरा कर पाएंगे। इसके अलावा अचानक से धन प्राप्ति के संकेत भी मिलते हैं। चंद्रमा पंचम को देख रहे हैं तो अगर आपका एजुकेशन संबंधित कोई भी कार्य है तो उसके लिए समय काफी अच्छा रहेगा। इस समय आपके लॉटरी वगैरह के चांसेस भी बन सकते हैं या फिर अचानक शेयर मार्केट से आपको धन प्राप्त हो सकता है। इस समय संतान से आपको खुशखबरी मिलेगी। अगर आप प्रेम संबंधों के लिए काम करते हैं और अगर प्रेम संबंध अभी तक नहीं है तो प्रेम संबंधों की शुरुआत हो सकती है और अगर पहले से ही किसी के साथ आपका प्रेम संबंध था तो वो अच्छा चलेगा। इस समय आप थोड़ा इमोशनल रहेंगे। आप अपने माइंड पर बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस देने की कोशिश करेंगे जिससे आपको बचना चाहिए। इस समय आप अपनी इच्छाओं की पूर्ति करने की कोशिश करेंगे, फिर चाहे आप अपने नेटवर्क सर्कल का यूज करें या फिर आप अपने बड़े भाई का सहयोग लें या फिर आप अपनी संतान का सहयोग लें, लेकिन कुल मिलाकर संतान का सहयोग आपको अच्छा मिलेगा। आप संतान के प्रति दयालुतापूर्ण व्यवहार करेंगे और संतान के साथ आपका अटैचमेंट काफी ज्यादा बढ़ेगा। इसके साथ ही जिन लोगों से आप प्रेम करते हैं तो उनके साथ आपका रिश्ता काफी अच्छा रहेगा। अगर आप इस समय किसी से फाइनेंशियल सपोर्ट प्राप्त करना चाहेंगे तो आप निश्चित रूप से कर सकते हैं और आपको कोई विशेष परेशानी नहीं होगी। तो ये समय आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। आपका फोकस अपने लाभ पर रहेगा। आप कोई भी काम ऐसा करना चाहेंगे जिसमें आपको धन लाभ हो रहा हो। अगर आपको कोई लाभ नहीं हो रहा है तो आप उस काम के लिए नहीं जाएंगे। धन से जुड़ा हुआ कोई भी काम आपका अटकेगा नहीं। इसके अलावा अगर आप पूजा पाठ वगैरह करते हैं, मेडिटेशन करते हैं तो ये समय और ज्यादा अच्छा आपके लिए रहेगा। उससे आपके मन को सुकून मिलेगा। आप काम का बोझ महसूस नहीं कर पाएंगे और आपका ध्यान भी अच्छा रहेगा, तो आप ज्यादा से ज्यादा काम कर पाएंगे। बात करें मिथुन राशि वालों के लिए इस सप्ताह के शुभ अंक और शुभ रंग के बारे में, तो शुभ अंक रहेगा नौ और शुभ रंग रहेगा सफेद। तो ये था मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर 2020 के पहले सप्ताह के बारे में।